आज के वीडियो में हम बात करेंगे pregnancy के 33वें सप्ताह से लेकर 36वें सप्ताह तक शिशु के होने वाले विकास के बारे में। 33वें सप्ताह में आपके शिशु का वजन करीब 1.9 किलोग्राम तक और उसके सिर से लेकर एड़ी तक लंबाई करीब तैंतालीस पॉइंट साठ सेंटीमीटर तक हो जाती है। शिशु का मस्तिष्क और तंत्रिका प्रणाली पूरी तरह से विकसित हो चुकी होती है और अब वह अपनी खुद की प्रतिरक्षण प्रणाली विकसित करना प्रारंभ कर देता है। आपके शिशु की खोपड़ी मुलायम और कोमल है और इसे बनाने वाली हड्डियों की प्लेट अभी आपस में नहीं जुड़ी है। प्रसव के दौरान ये प्लेटें एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाती है ताकि शिशु प्रसव नलिका से आसानी से बाहर आ सके। जन्म के बाद आप अपने शिशु की खोपड़ी में खाली जगह देख या महसूस कर सकते हैं। ये खाली जगह शिशु के जन्म के बाद अगले 18 महीने के अंदर भरती है। चौंतीसवें सप्ताह में आपके शिशु का वजन करीब 2.1 किलोग्राम तक और उसकी लंबाई करीब 45 सेंटीमीटर तक हो जाती है। आपके शिशु के शरीर पर चर्बी चढ़ना जारी रहती है। ये चर्बी की परतें जन्म के बाद शिशु के शरीर का तापमान नियंत्रित रखने में मदद करेंगी। पैंतीसवें सप्ताह में आपके शिशु का वजन बढ़कर 2.4 किलोग्राम तक और उसकी लंबाई छियालीस पॉइंट दो सेंटीमीटर तक हो जाती है। अगले कुछ हफ्तों में आपका शिशु प्रतिदिन करीब 28 से 30 ग्राम तक वजन बढ़ेगा। ये भी संभव है कि आप केवल अपने पेट को देखकर ही यह बता पाएं कि शिशु किस तरफ की हलचल कर रहा है। इस आधार पर आप शिशु के उलटने पलटने पर उसका उतार चढ़ाव देख सकेंगी या फिर हिचकी आने पर आप लयबद्ध हरकत महसूस कर सकती हैं। छत्तीसवें सप्ताह तक आपके शिशु का वजन करीब 2.6 किलोग्राम तक और उसकी लंबाई सैंतालीस पॉइंट चार सेंटीमीटर तक हो जाती है। इस सप्ताह के बाद की गर्भावस्था को पूर्ण सप्ताह की गर्भावस्था कहा जाएगा। इसका मतलब यह है कि आपका शिशु अब किसी भी दिन जन्म के लिए तैयार है। डॉक्टर अगले चेकअप के दौरान आपके शिशु की अवस्थाओं की जांच करेगी और इस बात की संभावना है कि आपका शिशु सेफिल अवस्था में होगा, जिसका मतलब यह होता है कि आपके शिशु का सिर अब नीचे की तरफ होगा। अगले कुछ हफ्तों में शिशु जन्म के लिए अपने आप को परिपक्व करता रहता है। ये थे शिशु के नवे माह के अंदर होने वाले विकास की अवस्थाएं।